साथियों, आज चर्चा का विषय है रक्षा मंत्रालय से संबंधित। उनके पास कुछ जमीन है, डिफेंस फोर्सेस के पास ज़मीन है जिसको कैंटोनमेंट जोन कहते हैं, या और भी कई तरीके के ज़मीन है, उनसे संबंधित कुछ खबर है। और खबर यह है कि भारत सरकार उन्हें बेचना चाहती है। उनके ना बेचने का कानून सदियों से चला आ रहा है। अंग्रेजों के ज़माने से ही, करीब 250-55 वर्ष पहले यह कानून अंग्रेजों ने बनाया था कि आप डिफेंस स्टेट को नहीं बेच सकते। बाद में भी कुछ बने, उसके बंगला हैं, उसके घर हैं, उसके बाकी सब जो भी कुछ है, आप उन्हें नहीं बेच सकते। हालांकि इसको बेचने की पेचकश शरद पवार जब वो रक्षा मंत्री थे कांग्रेस सरकार में, तो उन्होंने की थी, लेकिन काफ़ी विरोध होने के बाद, विरोधियों में भाजपा भी थी, उन लोगों ने इस प्रस्ताव को बंद कर दिया, खारिज कर दिया। तो आइए, यह क्यों है, क्या है, क्या असर पड़ेगा, क्या मजबूरी है किसे बेच रहे हैं, इस पे थोड़ी सी हम बात करें। ये रक्षा मंत्रालय के पास तकरीबन 18 लाख एकड़ जमीन है, जो उनके कैंट से बाहर, छावनियों के जो बाहर हैं, बासठ ऐसे लैंड पीसेज हैं जो करीब सवा सोलह लाख करोड़ है। यह पूरा जमीन, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वह दिल्ली का जितना क्षेत्रफल है उसका तकरीबन पाँच गुना है। काफ़ी भारी संख्या में इसका कितना मूल्य होगा इसका अंदाज़ा मुझे अभी नहीं है। सरकार कहती है इसका उपयोग मेट्रो में, रोड्स में, रेलवे फ्लाईओवर, पब्लिक प्रोजेक्ट्स के लिए किया जाएगा। ये कॉन्ट्रैक्ट किसे दिया जाएगा इसकी चर्चा नहीं है। और बेचने के बाद जो इक्विवेलेंट वैल्यू आएंगे, वह एक प्रस्ताव में कहा गया है कि वह डिफेंस को ही दे दिया जाए ताकि डिफेंस उसका इस्तेमाल अपने मॉडर्नाइजेशन में कर सके। दूसरा प्रस्ताव बंदरबाट में यह है जिसमें वित्त मंत्रालय ने कहा है कि नहीं, 50 प्रतिशत उसका हिस्सा हमें मिलना चाहिए। उसका वो क्या करेंगे इसका अंदाजा हम छोड़ देते हैं।
कैबिनेट की मंजूरी आने की देर है। सूत्रों के हिसाब से, जो खबरों में आए उसके हिसाब से करीब करीब यह तैयार हो चुका है। और जहाँ तक डिफेंस के विरोध की बात है, आपको पता है chief defence chief of defence services जो हैं, उनकी सहमति तो पहले से हो ही गई होगी, बाकी सबका कोई मूल्य नहीं रखता है। वह कोऑर्डिनेशन कोऑर्डिनेटर की तरह आए थे, अब वो तीनों सेनाओं के, तीनों अंगों के वह मुख्य अधिकारी बन गए हैं, प्रमुख बन गए। हालाँकि डिपार्टमेंट ऑफ मिलिट्री अफेयर्स उसने इसका विरोध जरूर जताया है। दो तीन मुद्दों पर हल्के हल्के से मुद्दे हैं। पहला यह है कि जो मैंने कहा कि यह इतने पैसे नहीं इससे मिलेंगे कि हम अपनी मॉडर्नाइजेशन कर सकें, और दूसरा उनका कहना है कि 50 परसेंट जो फिनेंस मिनिस्ट्री को जाएगा वह गलत है। फिनेंस मिनिस्ट्री कहती है कि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में जाएगा और इससे पूरे देश का विकास होगा। बंदर बांट मैंने इसीलिए कहा था। और इस डिफेंस लैंड में जो डिफेंस के अंदर में कई तरह के काम करने वाले जो बाकी ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे DRDO, Hindustan Aeronautics, Bharat Electronics, Bharat Dynamic, Mazagon Docks, roadways, Border Roads, ये जितने हैं इनकी जमीन या इनका रियल एस्टेट इसमें नहीं आता है। डिफेंस वैसे इनके करती क्या है? जब बेकार पड़ा है तो क्यों विरोध? इस पर सवाल ही क्यों? ये कानून क्यों? यह सवाल इसलिए आता है दोस्त कि यह जमीन बेकार नहीं है डिफेंस के लिए। जब उनका कैंपिंग होता है, जब वह प्रैक्टिस के लिए निकलते हैं, जब वो रेंज फायरिंग के लिए जाते हैं। और दूसरी चीज़ यह भी है कि डिफेंस, जैसे मान ले उदाहरण के लिए एयरफोर्स, एक एयरपोर्ट है, रनवे है, सिविल एयरपोर्ट के लिए भी यह कानून है कि 10 किलोमीटर के दायरे में कोई भी बुचरी या इस तरह के सब्जी के या कूड़ा करकट डालने का हम जमीन नहीं बनाएँगे। कारण है कि वहाँ पशु पक्षी आते हैं और बर्ड हिट होने की काफ़ी संभावना होती है। और आप उसके बाउंड्री तक आके अपना सब कुछ दुकान खोल दीजिएगा, सब कुछ कर दीजिएगा, लोगों का आना जाना होगा और तब उम्मीद करेंगे कि बर्ड हिट ना हो, मुश्किल है। और डिफेंस के लिए ये भी है कि जो भी डिफेंस की एक्टिविटीज़ है, केवल एरोप्लेन का ही नहीं, बाकी आर्मी के, नेवी के जो है, वह जो जासूस दुश्मनों को होते हैं, दूर दराज के होते हैं, शौकिया जो फोटो ले रहे हैं, वीडियो ले रहे हैं, बना रहे हैं, वह आ रहे हैं, देख रहे हैं, वह दर्शनीय स्थल नहीं है, वह पिकनिक स्थल नहीं है, वह नहीं बनेगा। इसके लिए उनको पहले भी शहरों से दूर उनको बनाया जाता था, 40-50 किलोमीटर। लेकिन जैसे जैसे भारत के स्वतंत्रता के बाद शहरों का विकास हुआ, शहरीकरण आगे बढ़ता गया, इन डिफेंस एस्टाब्लिशमेंट के नज़दीक पहुंचा, और इन लैंड्स का कीमत बहुत बढ़ गया, दस गुना बीस गुना नहीं सैकड़ों गुना बढ़ गया। इस पर नज़र बड़े पूंजीपतियों की है और उन्होंने मिलकर पिछले सरकार इस सरकार को बनाया, फंड किया है, इलेक्शन बॉन्ड में पैसे दिए हैं। इस ज़मीन को कैसे छोड़ देंगे? शांतिप्रिय इलाका है, बढ़िया इलाका है, यहाँ पे वो बहुत सारी चीज़ें डेवलप करना चाहते हैं। मॉल बनाएंगे, seven star five star hotel बनाएंगे, पिकनिक स्थल बनाएंगे। यह मोह कैसे त्यागे? और कहा गया है कि इस डील में जब डिफेंस लैंड बेचे जाएंगे तो डिफेंस के वहाँ के लोकल अधिकारी इसके प्रमुख होंगे, उन्हीं से पूछ किया जाएगा। ये अधिकारी की कितनी दबाव होगी, कितनी हिम्मत होगी, एक दो छोड़ दे, इसका अंदाजा आप लगा सकते हैं। और इसलिए यह कानून आ रहा है। ऐसे भी यह सरकार हर पब्लिक प्रॉपर्टी को बेचने की कोशिश कर रही है, इसमें संदेह ना रखें। और अभी की हालत और ख़राब होगी ये सरकार के पास, जहां 30 से 40 करोड़ मजदूर बेरोजगार हैं और इससे भी इसके ऊपर जाएं तो अर्ध बेरोजगार हैं, क्रय शक्ति घट गई है और पूंजीपतियों के सामान नहीं बिक रहे हैं, उनका प्रोडक्ट्स हो या सर्विसेज हो नहीं बिक रहे हैं, मुनाफा नहीं आ रहा है, कहीं ना कहीं से तो लेना है। और यह सरकार उनको मदद करती है हर तरीके से, पेट्रोल के दाम बढ़ा के, प्लेटफॉर्म टिकट बढ़ा के, हर जगह मोनोपोली प्राइसिंग है, बैंक से भी पैसे निकल रहे हैं, हर जगह लूट का आलम है। यह उसी का हिस्सा है। और जनता को कैसे हम कंट्रोल में रखें? जनता फिर भी खुश रहे, सौ रुपया लीटर तेल हो, दो सौ रुपया हो, लेकिन हमें खुश रहना है। गांजा भांग पी के करें, नशे में रह के करें, या ये ख़त्म करके करें। इस ख़त्म को के लिए, इस खात्मे के लिए जरूरी है कि सरकार और प्रचार प्रसार करे, आपके घर में घुस के करे, आपको वोट भी ना देने दो अलग बात है, लेकिन आपको इतना मूर्ख बनाए कि आपको खुद की मूर्खता पर आत्मस्वाभिमान हो, गर्व हो। उसके लिए और पैसे चाहिए, इसके लिए और आपको लूटे जाएंगे। इसलिए जो भी जहां जहां भी कुछ मिल रहा है, बैठे हुए लोग ऊपर में डिफेंस के जो टॉप होंगे वो इसको समझा रहे हैं, सीडीएस और उनका डिपार्टमेंट बता रहा है कि दोस्त इसको भी बेचो, बहुत मिलने वाला है। रेलवे यार्ड्स, रेलवे के किनारे प्लेटफॉर्म के पास, बड़े स्टेशन के पास जमीन है, बेचो। स्टील के जितने कारखाने हैं बेचो, एयरपोर्ट बेचो। और ऐसा नहीं कि हम शत प्रतिशत लोग मूर्ख बने, साठ पैंसठ प्रतिशत हम ऐसे हैं जो इसका विरोध कर रहे हैं लेकिन बिखरे हुए। धन्यवाद साथियों।